जय हिंद प्यारे दोस्तों, सभी को राम राम। आप सभी का हमारे चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम जेबीटी टेट से related previous year question paper को डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, ये जो हमारा आज का सेशन है इसमें हम जनरल अवेयरनेस के पार्ट के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बन रहेंगे। तो चलिए प्यारे दोस्तों, माँ सरस्वती का नाम लेकर इस मोस्ट इंपोर्टेंट वीडियो को स्टार्ट किया जाए। जय माँ सरस्वती। फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा है? How many permanent members are in the United Nation Security Council. तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे क्या पूछा गया है, जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है जिसको कि यूएनएससी भी कहा जाता है, यूएनएससी कहा जाता है, ठीक है। इसमें जो परमानेंट मेंबर्स हैं वो कितने हैं? तो मैं आपको बता दूं यूएनएससी के जो टोटल मेंबर्स हैं वो कितने हैं? 15, जिनमें से 10 है हमारे नॉन परमानेंट और 5 है हमारे परमानेंट। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है, ये जो 5 परमानेंट मेंबर्स है ये कौन कौन से है? तो यहाँ पे आपने नोट करना है, first one is China, second one is France, third one is Russia, fourth one is UK and fifth one is US. ठीक है दोस्तों, यूएनएससी के जो परमानेंट मेंबर्स है वो कितने हैं? 5। सबसे पहले चाइना, दूसरे पे फ्रांस, तीसरे पे रशिया, चौथे पे यूके और पांचवे पे यूएस। तो मुझे उम्मीद है आप इन चीजों को जरूर नोट करोगे। Question number 122 is Celsius और फ़ारेनहाइट कौन से तापमान पे बराबर होते हैं? Right answer will be minus forty degree Celsius. Next question is what is the full form of CNG? जो सीएनजी है इसकी फुल फॉर्म क्या है? Right answer will be option D, compress natural gas. आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांबर झील कहां पे स्थित है? Right answer will be Rajasthan. आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमालय पर लाल छाया ये जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? Right answer will be Shanta Kumar. Next question है, नागासाकी और हिरोशिमा पर अणुबम कब गिराया गया? अब देखिए दोस्तों most and most important question है, राइट आंसर will be 1945। आपके लिए दोस्तों ये होमवर्क है, आपने जो इसकी एक्चुअल डेट है वो भी अपने नोट्स में जरूर लिखनी है। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 127 है, क्या पूछा जा रहा है, भारत के जो मुख्य चुनाव आयुक्त है वो कौन से है? जो इंडिया के चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो कौन से है? तो दोस्तों यहाँ पे उस टाइम 2020 की बात है, तो यहाँ पे उस टाइम से सुनील अरोड़ा। अगर हम करंट बात करें तो यहाँ पे जो chief election commissioner of India है वो कितने में है? ट्वेंटी फिफ्थ, ठीक है। और इनका नाम क्या है दोस्तों? राजीव कुमार। और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहूंगा, इनकी जो सैलरी है वो कितनी है? 2,50,000 पर मंथ, ठीक है दोस्तों। इनकी जो सैलरी है वो कितनी है? 2,50,000 पर मंथ। और इनका नाम क्या है? राजीव कुमार, ठीक है। और ये कितने में chief election commissioner of India है? Twenty fifth. तो मुझे उम्मीद है आप इन चीज़ों को अपने माइंड में जरूर रखोगे। आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला है वो क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे C O S O four one upon two H two H two O, ठीक है दोस्तों। ये जो हमारा ऑप्शन डी है वो बिल्कुल ही सही रहेगा।
आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या पूछा गया है, जल स्थलचर कौन सा है? अब देखिए दोस्तों, ऐसा कौन सा जीव है जो कि पानी में भी रहता है और धरती पे भी चलता है? राइट आंसर will be मेंढक, फ्रॉग। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 130 है, क्या पूछा जा रहा है, what is the range of human hearing, यानी कि कितनी रेंज तक जो इंसान है वो सुन सकता है। Right answer will be 20 hertz to 20,000 hertz. आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किसने बनाया? जो सांची का स्तूप है वो किसके द्वारा बनाया गया? Right answer will be Ashoka. आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या पूछा जा रहा है, चींटी के डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? Right answer will be formic अम्ल, फॉर्मिक एसिड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल में नाइट्रोजन की कितनी मात्रा है? ठीक है, right answer will be 78%। आगे दोस्तों क्या पूछा गया है, चूना पत्थर का कच्चे माल के रूप में किस उद्योग में किया जाता है? तो मैं आपको बता दूं, सीमेंट उद्योग के रूप में, सीमेंट जो उद्योग है वहां पे चूना पत्थर का जो उपयोग है कच्चे माल के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रावी नदी का जो संस्कृत नाम है वो क्या है? Right answer will be Iravati. आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1857 का जो विशाल विद्रोह है वो कहाँ से शुरू हुआ था? Right answer will be Meerut. आगे दोस्तों क्या पूछा गया है, वर्ल्ड अर्थ डे कब मनाया जाता है? Right answer will be 22 April. आगे दोस्तों क्या पूछा गया है, हिमाचल प्रदेश की कौन सी लड़की 1993 में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली विश्व की सबसे कम आयु वाली लड़की बनी? Right answer will be Dicky Dolma. Next question है दोस्तों, हिमाचल की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? गोविंद सागर झील। और सबसे बड़ी जो है नेचुरल लेक कौन सी है दोस्तों, ये आपने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। मैं आपको बता दूं, हिमाचल की सबसे बड़ी जो नेचुरल लेक है सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में स्थित है, कौन सी है आपने कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। आगे दोस्तों यहाँ पे सही जो जोड़ा है उसका मिलान करना है, तो यहाँ पे क्या है, कर्णम मल्लेश्वरी है, क्या है यहाँ पे भारोत्तोलन। ठीक है दोस्तों, भा-, भारोत्तोलन। ठीक है दोस्तों, ये जो हमारा फर्स्ट पेयर है वो बिल्कुल ही सही है। ठीक है, आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के प्रथम स्पीकर कौन थे? तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन बी है जीबी मावलंकर, वो हमारा सही रहेगा। आगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 145 है, जो ह्यूमन का ब्लड है उसका पी, उसका पीएच मान कितना रहता है? Right answer will be 7.4। आगे दोस्तों तानसेन सम्मान किस राज्य सरकार ने शुरू किया था? Right answer will be Madhya Pradesh. आगे दोस्तों किस विटामिन की कमी से रिकेट्स जो रोग है वो होता है? Right answer will be vitamin D. Next question है, दुनिया का सबसे ऊंचा मतदान केंद्र कहाँ पे स्थित है? Right answer will be Tashigang. और ये कहाँ पे है दोस्तों, कौन सी डिस्ट्रिक्ट या कौन सी स्टेट में? हिमाचल प्रदेश में है दोस्तों, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में। आगे दोस्तों क्या क्वेश्चन है, विटामिन बी टू का जो अन्य नाम है वो क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन सी है बिल्कुल ही सही रहेगा। आगे दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्कर मेले का आयोजन कहाँ पे किया जाता है? Right answer will be Ajmer. आगे दोस्तों रोहतांग टनल का जो शिलान्यास है वो कब किया गया था? Right answer will be 2010। आगे दोस्तों क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी मेंबर नहीं है, परमानेंट सदस्य नहीं है? तो मैंने आपको क्या बताया था, कौन कौन से परमानेंट सदस्य है? चाइना, France, Russia, UK and US. तो यहाँ पे दोस्तों जर्मन का जो नेम है वो कहीं पे भी नहीं आ रहा, तो आपने यहाँ पे करना है, ठीक है दोस्तों। आगे है हिमाचल के प्रथम लोकायुक्त कौन से? Right answer will be T B R Tatachari. तो दोस्तों अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आपने वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो दोस्तों thank you, जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।